अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं हम सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। Welcome back to another video. और आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगी जी बहुत ही मज़ेदार सी Degi Chana pulao बनाने की रेसिपी, जो कि मैंने बनाया था मुहर्रम की नौवीं में और उसको फिर मैंने तकसीम किया था। तो सबसे पहले तो मैंने लिया अपना फेवरेट वाला पैन और मैंने बनाया है जी फोर के जी टोटल पुलाव और मैंने वो तकसीम करने के लिए बनाया था। अच्छा, chanapulao बनाने के लिए, आलू पुलाव बनाने के लिए आपने तेल में कंजूसी नहीं करनी है। तेल जो है ना आपने आपने डालना है इसमें एक कप के करीब पूरा। और मैंने यहाँ पे आपको बताया क्वांटिटी मेरे पास आलमोस्ट फोर के जी है, आलमोस्ट आधा किलो से थोड़े से ज़्यादा मेरे पास चने हैं और बाकी जो थे वो मेरे पास हैं चावल। और यहाँ पे मैंने लिए थे जी तीन लार्ज साइज़ की प्याज, उनको मैंने काट लिया है। एक कप मैंने ऑयल लिया है और उसके बाद उसको आपने अच्छे से ब्राउन कर लेना है। और बहुत ही मज़ेदार सी ये रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ। आपको ये यूट्यूब पे कहीं पे भी नहीं मिलेगी और सबसे ज़बरदस्त वाला पुलाव मैं आपके साथ बनाना शेयर करूँगी। आप घर में बहुत ही मज़ेदार सा देगी पुलाव बना सकते हैं, बिल्कुल देग के जैसा। अच्छा, प्याज का देखिए अच्छा सा हल्का सा कलर ब्राउन हो चुका है, तो उसमें मैंने डाले हैं जी थ्री टेबल स्पून के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट और मैंने ये गरम मसाला इसमें डाला है साबुत। इसमें मैंने तेज़ पत्ता और इसके अलावा बादियान का फूल, ज़ीरा, काली मिर्चें, लौंग थोड़ी सी और उसके अलावा एक दो टुकड़े मैंने इसमें डाल दिए दालचीनी के। उसके अलावा मैं इसमें अपने होममेड पुलाव मसाला पाउडर इसमें ऐड करूँगी, तो उसमें मैंने सारे इंग्रेडिएंट्स, जायफल, जावित्री और ये सारी चीज़ें मैंने इसमें पीस के रखी हुई हैं, तो इसलिए मैंने वो चीज़ें इसमें ऐड नहीं की। तो यहाँ पे देखें मैंने इसमें डाल दिए थे टमाटोज़। टमाटोज़ ये मेरे पास ना प्यूरीज़ की फॉर्म में थे, प्यूरी वाले टमाटोज़ आलमोस्ट मैंने इसमें डाल दिए हैं। आलमोस्ट आधा किलो के करीब मैंने इसमें टमाटर डाले। और ये मेरे पास चने थे, चने मैंने ना बॉयल करके पहले से रखे हुए थे, फिर उनको फ्रीज़ किया हुआ था। और अगर आपको आलमोस्ट हर किसी को ही पता है कि आप किस तरह से चने फ्रीज़ कर सकते हैं, रेसिपी मैंने पहले भी शेयर की हुई है। तो चनों को अच्छे से बॉयल करके आपने फुल डन करके आपने उनको वॉश कर लेना है, सारा पानी उसमें से निकाल के और उनको एट जिप लॉक बैग्स में, एयर टाइट बॉक्स में डाल के रख लें, तो अच्छे से फ्रीज़ हो जाएंगे। अच्छा, उसके बाद मैंने इसमें डाला है दो चम्मच नमक, एक चम्मच मैंने धनिया पाउडर भर के डाला है, एक चम्मच मैंने डाली है लाल मिर्चों का पिसी हुई और एक चम्मच मैंने भरी हुई डाली है कुटी हुई लाल मिर्च। और उसके बाद एक चम्मच मैंने डाला है होममेड अपना पुलाव मसाला पाउडर। और उसके बाद मैंने आठ दस इसमें डाल दिए आलू बुखारे। आप इसमें अचार भी डाल सकते हैं क्योंकि बच्चों ने भी खाना था और मेरे बच्चे बहुत सेंसिटिव हैं, एकदम से उनका गला ख़राब हो जाता है, इसलिए मैंने अचार ऐड नहीं किया। आप इसमें अचार डाल दें इस पॉइंट पे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और अगर आपके पास पुलाव मसाला पाउडर नहीं है होममेड तो आप मेरी रेसिपी देख सकते हैं, उसको फॉलो कर सकते हैं। और अगर फिर भी नहीं, वो आपके पास टाइम नहीं है बनाने का, तो आप इसमें गरम मसाला पाउडर डाल दें वन टेबल स्पून। अच्छा, ये भी होममेड दही मैंने लिया है। उसके साथ आपने क्या करना है, आलमोस्ट मैंने इसमें हाफ़ कप लिया है इसको आपने अच्छे से फेंट लेना है और इसके बाद मैंने इसमें डालना है जी बिरयानी मसाला। बिरयानी मसाला मैंने लिया है जी शान का और एज़ यूजुअल मैंने आपको पहले भी बताया था कि इसमें ना कोई भी आपको आलू बुखारा कहीं भी नहीं मिलेगा, बस थोड़ी बहुत अब वो इलायचियाँ रह गई हैं इसमें, अब देखें वो भी कब से ख़त्म होंगी इसमें। और बस थोड़े बहुत जो इसमें मसाले थे तो आलमोस्ट मैंने हाफ़ पैकेट डाल दिया इसमें शान बिरयानी मसाला। और इतना अच्छा सा आपने इसका पेस्ट बना लेना है, बिल्कुल अच्छी तरह से दही को फेंट लेना है। अब देखिए यहाँ पे अच्छे से भुनाई हो चुकी है, आलमोस्ट मसाले ने तेल छोड़ दिया हुआ है, चने बहुत अच्छे से भुन चुके हैं हमारे और फुल डन थे, इनको गलाने की ज़रूरत तो है नहीं, तो इसमें मैंने डाल दिया ये मसाला जो मैंने दही के साथ बना के रखा हुआ है। इसके साथ भी आपने अच्छे से भून लेना है और इतने टाइम तक भूनना है कि जितने देर में मसाला फिर से ऑयल छोड़ दे। और इसमें फिर हम पानी डाल देंगे चावलों के हिसाब से। चावल मैंने बासमती राइस लिए हैं और दो किलो चावल मैंने लिए हैं, उनको मैंने पहले भिगो दिया था, आलमोस्ट आधा घंटा पहले मैंने उनको धो के भिगो दिया है। और अब यहाँ पे बस मैंने पानी डाल दिया है। पानी डाल के बाद इसके बाद जब अच्छा सा बॉयल आ जाएगा तो मैं इसमें डाल दूँगी चावल। अच्छा, चावल देखिए इस तरह से मैंने अच्छी तरह से वॉश करके रखे हैं। चावलों की देखिए लेंथ कितनी अच्छी हो चुकी है अब, और ये काफ़ी आधा घंटा हो चुका है इनको भिगोए हुए। और पानी देखिए बिल्कुल जब क्लियर हुआ था उस पॉइंट पे मैंने ना इसको भिगो दिया, बहुत अच्छी तरह से मैंने इनको वॉश कर लिया था। अब यहाँ पे देखिए अच्छा सा जो है ना बॉयल आना शुरू हो गया। तो इसमें कुछ थोड़े से इंग्रेडिएंट्स अभी मैं ऐड करूँगी, उसके बाद मैं इसमें चावल ऐड कर दूँगी। तो इसके बाद यहाँ पे मैंने इस तरह से सब्ज़ मिर्चें और एक लाल मिर्च है, वो भी फ्रेश वाली लाल मिर्च है, वो मैंने इसमें डाल दी है और साथ सब्ज़ धनिया मैंने थोड़ा सा डाल दिया है। आप इसमें पुदीना भी डाल सकते हैं। पुदीना ना बेसिकली थोड़ा सा काला हो जाता है, हमारे घर में इस तरह से पसंद नहीं किया जाता, तो इसलिए फिर मैंने नहीं डाला, वरना आप डाल सकते हैं, वो भी बड़ा अच्छा सा ना उसमें फ्लेवर भी आ जाएगा और बड़ा अच्छा से कलर्स भी आ जाएंगे। और उसके बाद मैंने इसमें चावल ऐड कर देने हैं। चावल हमेशा आप पानी से इस तरह से निकाल के डाला करें कि कोई भी उसमें ना अगर कोई भी डस्ट वगैरह रह जाए, कोई कचरा वगैरह रह जाए तो वो आराम से निकल जाता है और आपके चावल जो है ना बड़े अच्छे से जो है ना साफ़ सुथरे से जाते हैं आपके बर्तन में। अब यहाँ पे मुझे अंदाज़ा हो रहा था कि बर्तन जो है ना मैंने छोटा ले लिया, मुझे थोड़ा बड़ा लेना चाहिए था क्योंकि चावलों को जितनी अच्छी स्पेस मिलती है वो इतने ज़्यादा अच्छे फूलते हैं। लेकिन यहाँ पे एक तो टाइम कम था, दूसरा फिर इतने सारे इतने बड़े बर्तन को दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र करना भी बड़ा मुश्किल काम था। तो फिर मैंने इसी के साथ ही इसको दम लगाया, लेकिन ये कि थोड़ा बड़ा बर्तन होता तो ये बड़े अच्छे से जो है ना मैनेज हो जाते हैं। अब यहाँ पे बस अच्छे से इसको मिक्स करना है और उसके बाद मैंने इसको कवर कर दिया था थोड़ी देर के लिए। कवर करके आपने इसको पकाना है। जब अच्छा सा एक बॉयल आ जाएगा उसके उसके बाद आपने चावलों को कवर करके पकाना है जब तक इनको दम आ जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं चावलों बिल्कुल दम के रेडी हैं। तो मैंने यहाँ पे इसमें थोड़ा सा ना जर्दे का कलर डाल दिया। अब जर्दे का कलर मैंने इसमें भिगो के नहीं डाला है, मतलब उसका पेस्ट उसका सोल्यूशन सा बना के नहीं डाला। मैंने यहाँ पे हल्का हल्का सा पानी था, मैंने वहीं पे इस तरह से डाल दिया और इसको अब मैं अच्छे से ना थोड़ा सा हिला के इसको मतलब डिज़ोल्व कर लूँगी। तो ये देखिए अच्छा सा कलर आ जाएगा, बहुत ही अच्छा सा कलर आता है इस तरह से भी। अभी क्योंकि इसमें लिक्विड था, अगर मैं इसमें ऑलरेडी पहले से लिक्विड बना के डालती तो कलर इतना अच्छा नहीं आना था। तो बस मैंने यहाँ पे इसको ना नेचुरल वाला प्रेशर कुकर बना दिया है। इसके ऊपर मैंने इस तरह से बर्तन रख के इसको दम लगा दिया है फिफ्टीन मिनट्स का। और जब मैंने दम उतारा तो ये देखिए कितना मज़ेदार सा ये पुलाव रेडी है।
चावल देखिए कितने खिले खिले से हैं, कोई सेला चावल नहीं है। ये घर के जो रूटीन के बासमती राइस होते हैं वो मैंने यहाँ पे लिए हुए थे। और बस अब यहाँ पे मैंने सारे चावल वगैरह निकालने शुरू किए हैं और मैंने उसके बाद सबसे पहले तो दुआ वगैरह करके तकसीम किए थे, उसके बाद फिर हम लोगों ने खाना खाया था। बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी है, बहुत ईजी रेसिपी है और बिल्कुल देग के जैसे चावल, बल्कि देग से भी बहुत अच्छे चावल आप घर में बना सकते हैं और हेल्दी वे में बना सकते हैं। मतलब आप साफ़ सुथरी सारी चीज़ें लेके घर में बना सकते हैं। रेसिपी को ज़रूर फॉलो कीजिएगा, आपको भी बहुत अच्छी लगेगी। तो ये जी फाइनल लुक मैं आपको थोड़ा सा जूम करके भी अभी बताती हूँ। तो पहले तो मैं तकसीम करने वाले डाल रही थी, उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि फ़ाइनल लुक इसकी कैसी है। और बेसिकली जो मैंने तकसीम किए हैं वो सिर्फ जो है ना चैरिटी के तौर पे इनको तकसीम किया है, कोई न्याज वगैरह के तौर पे मैंने इनको तकसीम नहीं किया है। और बस यहाँ पे मैंने ये सारे चावल निकाल लिए थे और साथ साथ में ना मैं डाल के दे भी रही थी ताकि ठंडे ना हो जाएं। बस ये दुआ वगैरह की थी, उसके बाद हमने तकसीम कर दिए थे। और यह जो फाइनल लुक, कितने ही मज़ेदार ये चावल बने हैं और टेस्ट में उसमें उससे भी ज़्यादा मज़ेदार हैं। ज़रूर ट्राई कीजिएगा आप और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। और कलर्स देखिए कितने अच्छे हैं, चावल कितने खिले खिले से हैं। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको रेसिपी कैसी लगी। Thank you so much for watching.